नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नम्रता। आखिरकार Amazon के संस्थापक जेफ बेजोस को कड़ी टक्कर देने के बाद Elon Musk ने बाजी मार ही ली और बन गए दुनिया के सबसे अमीर शख्स। एलोन की नेटवर्थ 188.5 बिलियन डॉलर हो गई है। ब्लूमबर्ग की तरफ से जारी की गई अरबपतियों की लिस्ट में एलोन का नाम नंबर एक की पॉजिशन पर शामिल किया गया है। Testla कंपनी के CEO Elon Musk की इस कामयाबी के लिए उनको दुनिया भर से शुभकामनाएं मिल रही हैं। बेशुमार दौलत के साथ सबसे अमीर आदमी बनने वाले Elon Musk के लिए ये सफर बेहद मुश्किल रहा। हालांकि अगर उनकी जिंदगी के पुराने पन्नों पर आप नजर डालेंगे तो पाएंगे कि वो बचपन से ही इतने मेहनती रहे हैं कि देखने वाले यही कहते थे कि ये पक्का कुछ बड़ा करेंगे, और हुआ भी वही। क्या आपको पता है एलोन ने महज 9 साल की उम्र में ही एक वीडियो गेम डेवलप कर दिया था। एलोन से जुड़े ऐसे कई किस्से हैं जिन्हें सुनने के बाद आप भी हैरान रह जाएंगे। उनकी जिंदगी के बारे में आज हम आपको बताते हैं। एलोन का जन्म 28 जून 1971 को हुआ था। एलोन के पिता इंजीनियर और पायलट थे और मां पेशे से एक मॉडल थी। बेहद छोटी उम्र में जब बच्चों को खेलकूद से ज्यादा प्रिय कुछ नहीं होता, उस उम्र में एलोन किताबें पढ़ते थे। दिन में 10-10 घंटे वो किताबों में ही डूबे रहते थे। आठ साल की उम्र तक पहुंचते पहुंचते एलोन ने स्कूल की लाइब्रेरी की लगभग सभी किताबें पढ़ डाली थी। इनमें इंसाइक्लोपीडिया भी शामिल रही। दिलचस्प बात यह है कि एलोन किताबें पढ़कर अपने ही सवालों के जवाब ढूंढते थे। नौ साल की उम्र में एलोन का दिमाग बाकी बच्चों के मुकाबले बहुत ज्यादा तेज चलता था। इसी उम्र में एक तरफ एलोन ने Blaster नाम से वीडियो गेम बना डाला था, तो दूसरी तरफ यही वो वक्त था जब एलोन के माता-पिता का तलाक हो गया था। एलोन ने इस दौरान अपने पिता के साथ रहने का फैसला किया। एलोन अपनी ही जिंदगी में व्यस्त रहते थे। कई बार तो इस कारण स्कूल में उनका काफी मजाक भी बनता था। एक बार तो बच्चों ने उन्हें सीढ़ियों से धक्का देकर नीचे भी गिरा दिया था। आपको जानकर हैरानी होगी कि जब एलोन ने ये वीडियो गेम बनाया था तब वो 500 डॉलर में बिका था। एलोन बचपन से ही कितने होनहार थे, ये उनके किस्से जानकर और सुनकर आप समझ ही गए होंगे। 17 साल की उम्र में एलोन पढ़ाई के लिए कनाडा चले गए। जेब खर्च निकालने के लिए वो पढ़ाई के साथ-साथ काम भी करते थे। ग्रेजुएशन करने के लिए स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में एलोन ने एडमिशन लिया, लेकिन दो दिन बाद ही यूनिवर्सिटी को टाटा बाय बाय कह दिया। इसके बाद उन्होंने अपने भाई के साथ मिलकर सॉफ्टवेयर हाउस बनाने का फैसला किया, जिसका नाम जिप टू रखा गया। तीन साल बाद उन्होंने अपनी ये कंपनी बेच दी। फिर उन्होंने 1999 में एक्स डॉट कॉम नाम से एक ऑनलाइन बैंक की शुरुआत की। बस उसके बाद से ही वो कामयाबी के शिखर पर पहुंचते चले गए। स्पेस एक्स की स्थापना के चार साल बाद यानी कि 2006 में उन्हें नासा की तरफ से अंतरिक्ष स्टेशन तक कार्गो पहुंचाने का ठेका मिला। वो बात अलग है कि कुछ नया करने का जज्बा उनका अभी भी थमा नहीं था। फिर साल 2012 में उन्होंने इलेक्ट्रिक गाड़ियों के लिए सुपर चार्जर का नेटवर्क तैयार किया।
दिन दूनी रात चौगुनी मेहनत करने वाले एलोन को फिर कामयाबी भी उसी हिसाब से मिली। नतीजा सबके सामने है। आपको बता दें, लगातार कई कामयाबियों के बाद एलोन की अब अगली योजना अंतरिक्ष में कॉलोनी बनाने की है। 2025 तक एलोन सफलता मिलने की उम्मीद कर रहे हैं। दुनिया के सबसे अमीर शख्स के बारे में ये जानकारी आपको कैसी लगी, कमेंट करके हमें जरूर बताएं।